हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल SVN EduZone में। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे मानव शरीर में होने वाले विभिन्न रोगों के कारण व उनके निदान के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ, इस वीडियो में पूरा जो है आज हम बात करने जा रहे हैं वो बैक्टीरिया से होने वाले रोगों के बारे में बात कर रहे हैं। और ये टॉपिक आपका दोस्तों जो आप के टीजीटी हो गया, पीजीटी हो गया, LT Grade और GIC हो गया, इस तरह के जितने भी आपके Exam हैं उन सभी एग्ज़ाम्स में ये टॉपिक आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक से आपके एक से दो क्वेश्चन हर बार आने ही होते हैं। आपने देखा होगा पीजीटी में और मेनली जो है आपका पीजीटी में ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, क्योंकि पीजीटी में कई बार आपके इस टॉपिक से कि कौन सा डिजीज़ जो है बैक्टिरिया के उससे होता है या फिर उस बैक्टिरिया का नाम, इस तरह के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे ही। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर दो दोस्तों। वीडियो को आप लोग पूरा देखिए, अगर वीडियो को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल का सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली जितनी भी वीडियोज़ है उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। इसके अलावा दोस्तों मैं बता, बता देती हूँ आपको, वीडियो के लास्ट में हम जो है इसके जो है ट्रिक को भी जानेंगे, जिसमें हम आपको उस ट्रिक में देखेंगे कि कितनी बीमारियां जो है आपके बैक्टिरिया से कवर हो सकती है। लगभग हम कोशिश करेंगे कि उस ट्रिक में आपके जो इंपॉर्टेंट बैक्टिरिया से होने वाले डिजीज़ है वो हम उसको कवर कर सकें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो डिजीज़ है आपका वो है आपका यहाँ पर दिया हुआ है हैजा। तो यहाँ पर आपका जो ये कॉलम है दोस्तों, कॉलम के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पर डिवाइड कर रखा है। एक कॉलम में आपका है रोग का नाम है, दूसरा जो है हमारा वो है रोगाणु का नाम, फिर आपका प्रभावित अंग, लक्षण और उपचार। यहाँ पर दोस्तों जो है हम वन बाय वन जो है बैक्टिरिया के नाम जो है डिजीज़ और उनके बैक्टिरिया तथा उससे प्रभावित होने वाले अंग और लक्षण उपचार को साथ में जो है देखते हुए चलेंगे। आप लोग जो है इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहला जो आपका पॉइंट है वो है आपका हैजा। अगर हम बात करते हैं दोस्तों हैजा की, तो देखिए हैजा जो है आपका इस ये किस बैक्टिरिया से होता है, तो इसका जो बैक्टिरिया है वो है आपका विब्रियो कोलेरा। विब्रियो कोलेरा नामक बैक्टिरिया से जो है आपका हैजा होता है और इससे जो प्रभावित होने वाला हमारा अंग होता है वो हमारा है पाचन तंत्र। और इसके जो लक्षण होते हैं वो आपके के दस्त यानी कि मिच जो जी मिचलाना होता है और ये और दस्त जो होता है यानी कि आपकी वॉमिटिंग, शरीर में ऐंठन व डिहाइड्रेशन जो है इस तरह की जो है लक्षण हमें देखने को मिलते हैं। अगर हम इसके उपचार की बात करें दोस्तों तो इसमें आपको सफाई, टीकाकरण जो होता है आपका वैक्सीनेशन, इसके अलावा एंटीबायोटिक दवाओं का सेवन करना जो होता है आवश्यक होता है। नेक्स्ट हमारा आता है आपका सेकंड क्षय रोग, जिसे हम टीबी कहते हैं। टीबी जो है आपका माइक्रो बैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक जो है आपके बैक्टिरिया यानी जीवाणु से होता है और इससे प्रभावित होने वाला जो हमारा अंग है वो है हमारा फेफड़ा। फेफड़ा इससे प्रभावित होने वाला अंग होता है। इसमें क्या होता है दोस्तों, जो लक्षण दिखाई देते हैं वो आपके हैं खांसी, बुखार, छाती में दर्द, बलगम में रक्त आदि का आना जो है इसके लक्षण होते हैं। इसका जो आ, आपका उपचार है वो आपका बीसीजी का टीका। ये पूछा जाता है आपसे कि जो है बीसीजी का टीका जो है किस रोग के लिए लगाया जाता है, तो आपके क्षय रोग यानी कि टीबी, जिसे हम ट्यूबर <coughs> क्लोरोसिस के नाम से जानते हैं, नेक्स्ट हमारा आता है काली खांसी। काली खांसी की अगर हम बात करते हैं दोस्तों तो इसमें जो इसका बैक्टिरिया है यानी कि जिससे प्रभावित होता है ये उस रोगाणु का नाम है आपका बेसिलस पर्टुसिस। इससे प्रभावित होने वाला जो अंग है हमारा वो है फेफड़ा। इसके जो लक्षण है वो है आपका बार बार खांसी का दौरा आना। इसकी दवा होती दवाओं का सेवन ही इसका क्या है आपका उपचार है। नेक्स्ट है हमारा न्यूमोनिया। न्यूमोनिया में आपका डिप्लोकोकस न्यूमोनिया, ये जो है आपका बैक्टिरिया का नाम है। और दोस्तों यहाँ पर आपको बता दूँ तो जो बैक्टिरिया है ये मोस्टली आपसे पूछा जाता है कि जो डिजीज़ है, डिजीज़ का नाम दे दिया जाएगा और आपसे पूछ लिया जाएगा ये बैक्टिरिया से होने वाला है या फिर आपका जो है प्रोटोजोआ से होने वाला है, वायरस से होने वाला है, इस तरह के ऑप्शन आपको दिए जाएंगे और वहाँ पर आपको जो है टिक मार्क करना होता है। तो आपको यहाँ पर क्या याद रखना वो भी मैं आपको लास्ट को वीडियो में बताऊँगी क्या क्या चीज़ें आपको इसमें पूरे टेबल में याद रखना ज़रूरी है। फिर इस अब चलिए निमोनिया की हम बात करें तो निमोनिया में हमने बताया आपको कि निमोनिया जो है इस रोग से जो जिस बैक्टिरिया से होता है उसको हम डिप्लोकोकस न्यूमोनियाई के नाम से जानते हैं और इससे प्रभावित होने वाला जो अंग है वो आपका फेफड़ा है, लंग्स यानी हमारा। इसमें जो लक्षण दिखाई देते हैं वो आपके छाती में दर्द होता है, श्वसनांग यानी कि जो होते हैं वो आपसे में परेशानी होती है, यानी कि सांस लेने में आपको परेशानी आदि दिक्कतें होती हैं। और जो इसका उपचार है उसमें एंटीबायोटिक दवाओं का सेवन जो है किया जाता है। नेक्स्ट हमारा आता है ब्रोंकाइटिस। ब्रोंकाइटिस जो होता है इस रोग में ये भी आपका जीवाणु से होने वाला है और इसमें जो प्रभावित होने वाला अंग है आपका वो क्या है, श्वसन तंत्र है। छाती में दर्द और सांस लेने में परेशानी, इसमें भी आपको ये जो है इसके सिम्टम्स दिखाई देंगे। उपचार की अगर हम बात करते हैं तो इसमें एंटीबायोटिक दवाओं का सेवन किया जाता है। सिक्स हमारा नंबर है जो आपका है ये प्यू प्यूलरिसिस है। जो प्लूरिसिस है ये भी आपके बैक्टिरिया से होने वाला डिजीज़ है। इससे प्रभावित होने वाला जो अंग है हमारा वो फेफड़ा है। इसमें जो आपको सिम्टम्स दिखाई देते हैं वो है आपके छाती में दर्द, यानी कि जो आपका लंग्स होगा वहाँ पर या पसलियाँ जैसे हम कहते हैं उसमें आपके दर्द दर्द आपको महसूस होगा, सांस लेने में इसमें दिक्कत हो सक होती है, बुखार इत्यादि जो है इसके भी लक्षण होते हैं। इसमें भी आपका जो है एंटीबायोटिक दवाओं का ही सेवन जो है उपचार में आता है। नेक्स्ट हमारा है प्ले प्लेग। प्लेग जो है वो किस बैक्टिरिया से होता है तो आपका पास्चुरेला पे, पेस्टिस नामक जो है बैक्टिरिया से ये आपका होने वाले डिजीज़ है। और इससे प्रभावित होने वाला जो अंग है वो आपका है लिम्फ ग्रंथि। लक्षण की बात करेंगे अगर हम तो इसमें शरीर में दर्द आपको महसूस होगा, ये मतलब काफ़ी हाइट जो है फीवर आपको रहेगा, आँखों का लाल होना, गिल्टी जो कि लिम्फ ग्रंथि में हो निकल आती है। और अगर इसके उपचार की बात करें तो दोस्तों तो इसके जो उपचार होते हैं उसमें जो आ, ये मेनली होता किससे है तो ये जो है आपका चूहों, जो चूहे होते हैं ये इसका वाहक होते हैं। ये भी पूछा गया है आपसे कि क्या कहते हैं प्लेग का वाहक कौन होता है, तो आपका जो है रैबिट होता, रैट होता है। फिर इसके बाद क्या कहते हैं जो है इसके अलावा रोगी का जो कपड़े होते हैं उपचार के तौर पे उनको साफ़ रखना, वस्तुओं को साफ़ रखना, निस्संक्रमण यानी कि जो है उसको काफ़ी तरीके से आपको स्वच्छ रख रखना पड़ता है। टीकाकरण जो है इसका उपचार है और एंटीबायोटिक दवाई यही इसका क्या है आपके उपचार में आते हैं। नेक्स्ट आता है इसका, इसमें हमारे नेक्स्ट नेक्स्ट डिजीज़ है वो आपके डिप्थीरिया। डिप्थीरिया में जो है आपका रोग के रोगाणु का जो नाम है यानी कि बैक्टीरिया का जो नाम है वो कोरी कोरिना बैक्टीरियम्स के नाम से जाना जाता है। और इससे प्रभावित होने वाला जो आपका अंग है वो आपका गला है। और लक्षण की अगर हम बात करते हैं तो गलशोथ, श्वास लेने में परेशानी, इस तरह के लक्षण दिखाई देते हैं। टीकाकरण और दवाएं ही इसका जो है उपचार है। फिर हमारा आता है नेक्स्ट कोढ़ या कोढ़ का जो बैक्टीरिया जिस बैक्टिरिया से होता है उसको माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री के नाम से जानते हैं और इससे प्रभावित होने वाला जो अंग है आपका वो तंत्रिका तंत्र है। लक्षण में आपके उंगलियों और ऊर्ध्वबाहों का कटकर गिरना, शरीर पर धब्बा धब्बादार दाग आदि आपको दिखाई देगा। इस तरह के लक्षण इसमें दिखाई पड़ते हैं। अगर हम उपचार की बात करते हैं तो इसमें भी आपको एंटीबायोटिक और एंटीसेप्टिक्स दवाओं का सेवन किया जा करना ही इसका उपचार है। नेक्स्ट हमारा आता है टाइफाइड या फिर इसे हम आंत ज्वर के नाम से भी जानते हैं। इसका जो रोगाणु का नाम है यानी कि जो बैक्टीरिया है उसको हम सल्मोनेला टाइफी के नाम से जानते हैं। और ये भी आपका पूछा गया है जो है प्रश्न है। इससे प्रभावित होने वाला अंग जो है वो आपका आंत है। लक्षण की बात करते हैं तो बुखार का तीव्र गति से चढ़ना, उदर की नाजुकता और मतलब और इसके अलावा बदहजमी, डायरिया, इस तरह के लक्षण जो है देखने को मिलते हैं। उपचार की बात करते हैं तो रोगी के कपड़े, बर्तनों एवं अन्य पदार्थों का विसंक्रमण एवं एंटीबायोटिक दवाओं का सेवन ही इसका क्या है उपचार है। नेक्स्ट हमारा है टिटनेस। टिटनेस की बात करते हैं तो टिटनेस आपका कॉलिसीडियम टिटनाई इस नाम का जो बैक्टीरिया होता है उसके कारण होता है और प्रभावित होने वाला जो आपका अंग है वो आपका मेरुरज्जु है। लक्षण की बात करते हैं तो मांसपेशियों में संकुचन एवं शरीर में टेढ़े मेढ़े वेंडोल होना हो, हो, होना जो है इसका लक्षण है। उपचार की बात करते हैं तो इसका भी आपका वैक्सीनेशन यानी कि टीकाकरण और एंटीबायोटिक दवाओं का सेवन ही इसका क्या है आपका उपचार है। अगला हमारा है सुजाक, जो इसके रोगाणुओं का नाम है उसका है नीसेरिया गोनारी, ये जो है इसका रोगाणु का नाम है। यानी कि बैक्टीरिया जिसे ये क्या कहते हैं आपका होने वाला रोग है। फिर प्रभावित होने वाला अंग अगर हम बात करते हैं इसमें हमारे जननांग जो होते हैं वो हमारे प्रभावित होते हैं। लक्षण की अगर हम बात करते हैं तो जेनेटिक्स ट्रैक्ट में शोध एवं घाव या मूत्र में परेशानी, इस तरह के जो है लक्षण आपको देखने को मिलते हैं। उपचार की बात करेंगे तो इसमें भी एंटीबायोटिक दवाओं का जो है सेवन ही आपका क्या है उपचार में आता है।
अगला हमारा है सिफिलिसिस। सिफिलिसिस जो है आपका ट्रिप्रोनेमा पैलिड्रोम डेमा जो है इस bacteria नामक होने वाला आ, से होने वाला जो है ये डिजीज़ है। और इससे प्रभावित होने वाले अंग की बात करें तो इसमें भी प्रजनन अंग और जो आपका मस्तिष्क है वो प्रभावित होने वाला अंग है। लक्षण की बात करते हैं तो जेनेटिक्स ट्रैक्स में शोध एवं घाव या मूत्र में परेशानी, सेम आपको इस तरह के लक्षण जो है इसमें भी देखने को मिल रहे हैं, सुजाक में भी और इसमें भी आपको इस तरह के लक्षण देखने को मिलते हैं। दवाओं का उपचार मोस्टली जो है आपके उपचार की हम बात करते हैं तो इसमें एंटीसेप्टिक जो है ही ज़्यादातर जो है आपके उपचार में आपको मिलेंगे। तो अगर इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो ये ध्यान रखिएगा कि ज़्यादातर जो बीमारियां हैं आपके bacteria से होने वाला, उसमें एंटीबायोटिक्स दवाओं का सेवन और टीकाकरण ही आपका क्या है इसके उपचार के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट हमारा आता है मैनी मैनी मेनिजाइटिस की बात करते हैं तो इसमें भी नी, निसेरिया मेनिजाइटिस जो है इसके bacteria का नाम है और इससे प्रभावित होने वाला जो आपका अंग है वो आपका मस्तिष्क है। लक्षण की बात करते हैं तो सिर में दर्द, बुखार के या अचेतना जैसे जो है लक्षण दिखाई देते हैं। एंटीबायोटिक्स दवाओं का सेवन इसका उपचार है। फिर आता है आपका इन्फ्लुएंजा। इन्फ्लुएंजा की बात करेंगे तो इसमें भी जो जिससे प्रभावित होने वाले जो मतलब जिससे ये होने वाला जो bacteria है, किस bacteria से ये होता है, तो वो आपको इन्फ्लुएंजा वायरस जो होता है इससे ये प्रभाव मतलब होने वाला जो है रोग है आपका डिजीज़ है। और उससे प्रभावित होने वाला जो अंग है वो आपका श्वसन तंत्र है। लक्षण की बात करते हैं तो नाक से पानी गिरना, सिर दर्द, आँख दर्द इत्यादि जो है इसके लक्षण हैं। और इसके जो उपचार की बात करते हैं तो धूल कण से बचना एवं एंटीबायोटिक दवाओं का सेवन ही इसका क्या है आपका उपचार में आता है। नेक्स्ट हमारा है ट्रेकोमा। ट्रेकोमा की बात करते हैं तो ये भी bacteria से होने वाला आपका डिजीज़ है जो कि आपके आँख को प्रभावित करता है। सिर दर्द, आँख इत्यादि में दर्द जो है बना रहता है, ये इसके लक्षण हैं। उपचार की बात करते हैं तो इसमें एंटीबायोटिक्स दवाओं का सेवन ही इसका उपचार आपका है। फिर आपका आता है राइ राइनाइटिस। राइनाइटिस की बात करते हैं तो इसमें जो आपका एल्जेनेटस वायरस एवं bacteria से होने वाला जो है डिजीज़ है। और प्रभावित होने वाला अंग की बात करेंगे तो नाक आपकी जो है इससे प्रभावित होने वाला अंग है। और लक्षण की अगर हम बात करते हैं तो नाक का बंद होना, सिर दर्द होना, ये इसके जो है समान लक्षण हैं। उपचार की बात करेंगे आपका तो एल्जेंटस से बचना तथा एंटीबायोटिक दवाओं का सेवन ही इसका क्या है आपका उपचार है। फिर लास्ट हमारा जो है इसमें डिजीज़ वो आपका है स्कॉर्लेट ज्वर। स्कॉर्लेट स्कॉर्लेट ज्वर की बात करते हैं तो ये भी bacteria से होने वाला आपका क्या है जो है डिजीज़ है। और इसमें क्या आता है, इसमें भी आपके श्वसन तंत्र प्रभावित होता है, बुखार आपको रहता है जो कि नॉर्मल आपके लक्षण इसके हैं। फिर इसका भी जो आपका है उपचार में दवाओं का यानी एंटीबायोटिक दवाओं का ही सेवन ही इसका उपचार है। ये दोस्तों हमने टोटल जो है एक से लेके अट्ठारह तक के जो है यहाँ पर डिजीज़ के बारे में जाना और उनके रोगाणु का नाम जाना और उनसे प्रभावित होने वाले अंग, लक्षण, उपचार के बारे में यहाँ पर हमने जो है पूरी तरीके से जान लिया। अब मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बता देता चाहती हूँ कि इनमें से जो अठारह हमने पढ़े, इनमें से जो मेन मेन आपका है, जो क्या कहते हैं डिजीज़ आपके पूछे गए हैं, उन डिजीज़ के जो है एक शॉर्ट ट्रिक के तौर पे मैं यहाँ नीचे आप लोगों को बताना चाहूँगी कि वो ट्रिक क्या है। अगर ट्रिक की बात करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर देखिए एक जीवाणु से होने वाले रोग की हम पहले बात कर रहे हैं तो उसी के हम ट्रिक की बात करेंगे। ट्रिक है आपका पंडित का टीका न्यू है। अब यहाँ पर जो है इस ट्रिक के माध्यम से हम याद रख सकते हैं कि कौन कौन से डिजीज़ हैं जो आपके बैक्टीरिया से होते हैं। तो बैक्टीरिया से होने वाले डिजीज़ के लिए ट्रिक आपका क्या है, पंडित का टीका न्यू है। तो इसमें अगर पी यहाँ पर पा की बात करते हैं हम तो पा से आपका हो जाएगा प्लेग। डी की बात करते हैं आपके यहाँ पर तो डी से आपका हो जाएगा डिप्थीरिया। फिर यहाँ पर नेक्स्ट आपका आता है पंडिता आता है, लेकिन हम उसको टा मान के यहाँ पर जो है टा से क्या याद रखेंगे, टाइफाइड। फिर हमारा आता है का, का से आपका हो जाएगा काली खांसी। फिर आपका आता है नेक्स्ट टी, टी से आपका हो जाएगा टिटनेस। फिर आता है हमारा अगेन का, का से आपका हो जाएगा कुष्ठ। फिर आपका आता है न्यू, न्यू से आप आपका हो जाएगा निमोनिया। फिर लास्ट हमारा आता है है, है से हमारा हो जाएगा हैजा। अब ये देखिए ये जो ट्रिक है, इस ट्रिक से आप ये याद रख सकते हैं कौन सी बीमारियां हैं जो आपके बैक्टीरिया से होने वाले बीमारी। और ये क्वेश्चन आपसे कई बार पूछा जाता है कि मतलब डिजीज़ का नाम लिया जाएगा और पूछ लिया जाएगा किससे ये जो है आपका होता है, वायरस से होता है, प्रोटोजोआ से होता है, बैक्टीरिया से होता है या कवक से होता है, इस तरह का आपका क्वेश्चन जो है पूछा जाता है। तो ये आप याद रख सकते हैं, इसका एक ट्रिक है। और यहाँ पर अगर हम बात करें अब दोस्तों तो ये जो आपको याद रखना है इसमें, इस इतने बड़े टेबल में, तो आप ये सोच रहे हैं इतना बड़ा टेबल कैसे याद रखेंगे, तो आपको एक दो दो एक से दो तीन बार पढ़ना है, आपको ऑटोमेटिक जो है याद हो जाएगा। और जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो मैंने आपको ट्रिक के रूप में यहाँ पर लास्ट में बता दिया। इसके अलावा आपको अगर मैं बात करूँ तो आप डिजीज़ के नाम याद रखिए, जो आपके रोगाणु के नाम है वो याद रखिए, क्योंकि ये जो है अभी तक के जितनी बार पूछा गया है आपसे यही पूछा गया है। कई बार आपसे प्रभावित होने वाले अंग भी पूछ लेते हैं, तो अगर आप सब याद रख सकें तो बहुत अच्छी बात है। दोस्तों अगर वीडियो को आपको पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक।
वीडियो के सेकंड पार्ट में हम जानेंगे वायरस से होने वाले डिजीज़ के बारे में।